नमस्कार, मैं हूँ प्रियंका और आप देख रहे हैं Chunav Aaj Tak. बिहार के पूर्व डिप्टी सीएम और आरजेडी नेता तेजस्वी यादव के एक बयान की सूबे की सियासत में खलबली मचा दी है। सोमवार को पूर्णिया में रैली को संबोधित करते हुए तेजस्वी ने लोगों से एनडीए को वोट देने की अपील कर दी। ये स्लिप ऑफ टंग का मामला नहीं है, बल्कि तेजस्वी ने वही कहा जो वो कहना चाहते थे। उनकी इस अपील की अब तरह-तरह के मायने निकाले जा रहे हैं। बीजेपी का कहना है कि आरजेडी ने पहले ही हार मान ली है। पूर्णिया से निर्दलीय उम्मीदवार पप्पू यादव इसे तेजस्वी के दिल की घृणा बता रहे हैं। वहीं तेजस्वी की बहन मीसा भारती तो ये मानने के लिए तैयार ही नहीं है कि उनके भाई ने कुछ ऐसा कहा होगा। दरअसल तेजस्वी यादव सोमवार को सीमांचल क्षेत्र के पूर्णिया से चुनावी रैली को संबोधित करने आए थे। रैली में उन्होंने लोगों से कहा कि वे इंडिया गठबंधन की उम्मीदवार बीमा भारती के पक्ष में वोट करें। साथ ही ये भी जोड़ा कि यदि बीमा भारती को वोट नहीं देना चाहते तो एनडीए को वोट दें, लेकिन किसी और को ना दें। तेजस्वी का स्पष्ट इशारा पप्पू यादव की ओर था, जो इस सीट से निर्दलीय चुनावी मैदान में है।
दुआ कीजिए आप लोगों का आशीर्वाद बना रहे, एकजुट रहना है, किसी के धोखे में नहीं आना। ये कोई एक व्यक्ति का चुनाव नहीं है, ये दो धारा, या तो एनडीए या तो इंडिया, या तो एनडीए या तो इंडिया की लड़ाई है। या तो आप इंडिया को चुनो, और इंडिया को अगर नहीं चुनते हो बीमा भारती को तो आप एनडीए को चुन रहे हो। साफ बात, साफ बात है।
तेजस्वी का यह बयान सामने आते ही एनडीए को हमलावर होने का मौका मिल गया। बीजेपी और जेडीयू नेताओं ने इसे हाथों हाथ लिया। वे इसे इंडिया गठबंधन की पराजित मानसिकता बताकर प्रचारित करने लगे। बिहार के डिप्टी सीएम और बीजेपी नेता सम्राट चौधरी ने कहा कि तेजस्वी पहले ही हार मान चुके हैं, इसलिए भी इस तरह के बयान दे रहे हैं।
पूरी तरह हताशा का बयान है, हार मानने वाले का बयान है और भारतीय जनता पार्टी जानती है कि ये लड़ाई कहीं है ही नहीं। 40 की 40 सीट भारतीय जनता पार्टी जीत रही है।
तेजस्वी के इस बयान के बारे में जब उनकी बड़ी बहन और पाटलिपुत्र सीट से आरजेडी की उम्मीदवार मीसा भारती से पूछा गया तो वे मानने के लिए तैयार ही नहीं हुई। मीसा ने कहा कि ये संभव ही नहीं है। मीडिया कर्मियों के बार-बार पूछने पर मीसा स्पष्ट रूप से असहज दिखने लगी।
अरे एनडीए को कीजिए अगर इंडिया को नहीं करते हैं तो।
एनडीए को करिए।
हाँ, तेजस्वी ने कहा है आज।
नहीं, कुछ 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 गलतफहमी, ऐसा ऐसा एक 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 नेता <laughs> ऐसा कह सकता है ये पर नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल ही नहीं।
आरजेडी के पेज पर भी ये वीडियो है। क्या ऐसा बोलना चाहिए था उन्हें?
नहीं, मतलब है ही नहीं। आप कह रहे हैं तब सुन रहे हैं हम, अब चेक भी करेंगे, इसको वेरीफाई भी करेंगे, लेकिन असंभव बात है ये।
पूर्णिया सीट पर वैसे तो मुख्य मुकाबला एनडीए और इंडिया गठबंधन के उम्मीदवारों के बीच है, लेकिन पप्पू यादव मुकाबले को त्रिकोणीय बता रहे हैं। पप्पू पहले भी पूर्णिया के सांसद रह चुके हैं। तेजस्वी को डर है कि पप्पू यादव और मुस्लिम और यादव वोटों में सेंधमारी कर सकते हैं, जो उनकी पार्टी का कोर वोट बैंक है। राजनीति विश्लेषकों का मानना है कि तेजस्वी ने एमवाई समीकरण में सेंधमारी रोकने के लिए ही ये बयान दिया है। तेजस्वी जानते हैं कि मुसलमान वोटर एनडीए को वोट नहीं देगा। यदि तेजस्वी की बात का असर हुआ तो उसके पास बीमा भारती को वोट देने का ही विकल्प होगा। दूसरी ओर यदि मुसलमान और यादवों के थोड़े बहुत वोट भी पप्पू के पाले में गए तो आरजेडी उम्मीदवार की जीत की राह भी मुश्किल हो जाएगी। उम्मीद है आपको हमारे वीडियो पसंद जरूर आएगा। पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। चुनाव से संबंधित तमाम खबरों और जानकारी के लिए देखते रहिए Chunav Aaj Tak. फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।